गाइस इस video में हम बात करने वाले हैं Pantum Printer M पैंसठ जीरो टू के बारे में। और ये रहा Pantum Printer का कार्टेज जो कि मैंने इससे मंगाया। इसको मंगाने का क्या रीजन है, आगे चल के बात करते हैं इसी वीडियो में। और अनबॉक्स करेंगे toner cartridge इसी Pantum Printer पैंसठ जीरो टू की। और साथ में मैं आप सभी को बताऊंगा इसी Pantum Printer को फुल सेटअप कर सकते हैं, जानते हैं इसी वीडियो में। तो हेलो फ्रेंड, मेरा नाम नीरज, चैनल का होस्ट और आपका दोस्त Technical Neeraj etc। तो आइए दिखाते हैं। गाइस आप सभी को पता होगा मैं पिछले जो है कई सालों से जो है Pantum Printer को इस्तेमाल कर रहा हूं और इस Pantum Printer को जब से मैंने परचेज किया तब से मैं प्रॉब्लम्स में भी हूं। ये Pantum Printer से मैं संतुष्ट नहीं हूं क्योंकि इसके पार्ट्स जो मिलना है बहुत ज़्यादा मुश्किल से। लेकिन फिलहाल अब इस Pantum Printer का कॉटेज भी मैंने नया ले लिया क्योंकि मैंने अपने Pantum Printer के ऊपर कई सारी वीडियोस भी बनाया है कैसे आप रिफिल कर सकते हैं। अगर आप उसमें ओरिजिनल पाउडर से अगर रिफिल करते हैं तभी आपको प्रिंट सही मिलने वाला है, लेकिन ओरिजिनल पाउडर जो है जल्दी मिल नहीं पाता, हर जगह अवेलेबल नहीं होता है। इसीलिए मैंने इस बार जो है कई बार रिफिल करने के बाद मैंने नया कार्टेज को ही मंगा लिया। देखते हैं इसका प्रिंट क्वालिटी कैसा होता है। मैंने जो लोकल पाउडर से उसे रिफिल किया था उसमें प्रिंट जो है बहुत फीका आ रहा था, मतलब प्रिंट ना के बराबर सही आ रहा था, इसलिए कोई मतलब नहीं हुआ मेरा रिफिल करना। कुछ दिनों तक तो सही आ रहा था, उसके बाद इसमें प्रॉब्लम्स हो गए। इसीलिए मैंने इसको जो है परचेज किया था, लखनऊ से मैंने मंगाया था, कोई गया था वहाँ पे मिल गया तो इसे मैंने बोला ले लेते। ये मुझे पड़ गया था 2250 के आसपास में। तो ये 2250 रुपये का मुझे ये पड़ा था। चलिए इसकी मैं अनबॉक्स करता हूँ और उसके बाद चेक करता हूँ इसकी प्रिंट क्वालिटी कैसी है। तो ये है मेरा Pantum Printer का toner cartridge P C two one zero K E V. तो यहाँ पे नीचे की तरफ देखिए पूरे डिटेल्स हैं, कितने कितने मॉडल्स हैं, पी बाईस सौ, पी पच्चीस सौ, पी पच्चीस सौ डब्लू, पी पैंसठ सौ। तो यहाँ पे सारे मॉडल्स दिए गए हैं, सोलह सौ पेजेस यहाँ पे प्रिंट करेगा। ऊपर की तरफ देखिए यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग सारा चीज़ लिखा हुआ डिटेल यहाँ पे, यहाँ पे three ninety nine zero price है, मतलब उनतीस सौ नब्बे रुपये यहाँ पे प्राइस दिया गया है। और चलिए अब मैं इसको ओपन करता हूँ ये, और ऊपर की तरफ ये देख सकते हैं, और यहाँ पे कैसे कैसे इसको इंस्टॉलेशन करना है पूरा डिटेल दिया गया है, देख सकते हैं। अब इसको ओपन करिए, ये, ये रहा मेरा जो है Pantum Printer। अब मैं इसे जो है निकालता हूँ, ये आप देख सकते हैं, और ये मैंने बॉक्स से निकाल दिया। अब ये देख सकते हैं कैसे पैकेजिंग के साथ आया है, सपोर्ट के साथ चारों तरफ इसमें फॉर्म लगा हुआ है। अब यहाँ पे प्रॉब्लम्स नहीं आने वाली। अब मैं इसके निकाल देता हूँ। अब ये देख सकते हैं ये मेरा कार्टेज है। तो ये यहाँ पे भी कुछ डिटेल्स हुआ है। अब इसे मैं ओपन करता हूँ, ये मेरा ओपन हो गया और मैं इसे बाहर निकालता हूँ, ये देख सकते हैं। तो अब यहाँ पे जो है, यहाँ पे इसके मॉडल्स नंबर लिखे हुए आप देख सकते हैं, पी सी इक्कीस जीरो के ई वी। तो यहाँ पे देख सकते हैं कितने सारे प्रिंटर के साथ अटैच हो सकता है। इसे रिमूव करना होगा और यहाँ पे लॉक दिया गया है, आपको इसे जो है खींचना होगा। इसे आप जो है ऐसे ऐसे करके आप जो है खींचेंगे तब जाके इसका लॉक जो है निकल जाएगा। इसे आपको ऐसे करके खींचना पड़ेगा, तब ये लॉक ओपन हो जाएगा। तो पीछे की तरफ देख सकते हैं यहाँ पे कुछ सीरियल्स नंबर है, इसे आप यहाँ से रिमूव कर सकते हैं ये ऐसे। तो यहाँ पे इसके ड्रम्स लगे हुए हैं और उसके बाद इसको अंदर फिर से पैक कर दें ऐसे करके। तो ये है Pantum Printer का toner cartridge. तो ये है नया वाला कार्टेज। अब मैं इसे जो है प्रिंटर में लगाने जा रहा हूँ। तो आप ये देख सकते हैं। अब मैं अपने प्रिंटर को ओपन करूँगा, उसके बाद जो है ये भी पोर्शन को ऊपर करूँगा, ये पुराना वाला कार्टेज को मैं निकालूंगा। तो आप ये देख सकते हैं सेम कॉटेज है, मैंने ओरिजिनल कॉटेज मंगाया था फैंटम का। तो ये आप ये देख सकते हैं सेम कॉटेज ये भी है, 210 ये भी है, देख सकते हैं। फैंटम का ओरिजिनल लोगो भी है, यहाँ से आपको रिमूव करके ऐसे लगाना है। तो यहाँ पे इसके मॉडल्स नंबर भी लिखे हुए हैं और कैसे लगाना है ये भी आपको बताया गया है। आप ये देख सकते हैं ड्रम पूरा क्लीन है और ये आपको लॉक हटाना है। लगाने से पहले आप इसको ज़रूर निकालें, ऐसा ही मत लगाएं नहीं तो प्रिंट नहीं करेगा। तो इसको आपको खींचना है काफ़ी तेज़ी से, ये काफ़ी लंबा होता है। हाँ, ऐसे करके ये पूरा निकाल देंगे। आप ये देख सकते हैं इतना बड़ा टिप था। अब इसको आपको जो है इस तरीके से पकड़ने के बाद आपको Pantum Printer के अंदर इसके साइज को देखकर आराम से बैठा देना है ऐसे। उसके बाद आपको ये भी गिरा देना है। अब आपको यहाँ पे इसको भी गिरा देंगे ऐसे। अब ये मेरा प्रिंटर में कार्टेज जो है चेंज हो गया है। अब इसको मैं सेटअप करता हूँ। प्रिंटर पूरे तरीके से सेटअप हो गया है। अब मैं प्रिंटर को करता हूँ ऑन। उसके बाद इसमें डेमो पेज निकाल के मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने दो तीन पेपर को लगाया। अब मैं यहाँ पे डेमो पेज निकालता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ प्रिंट किस तरीके से निकलता है। डेमो पेज है यहाँ पे। अब मैं यहाँ पे ओके कर देता हूँ। अब प्रिंट मेरा निकलना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये देख सकते हैं प्रिंट होना चालू हो गया। और उसके बाद आप ये क्वालिटी देख भी सकते हैं, यहाँ पे डिटेल काफ़ी ज़्यादा अच्छा है क्योंकि ओरिजिनल कार्टेज की बात ही अलग है, ओरिजिनल इंक की बात ही अलग है। अब उसके बाद मैं यहाँ पे दूसरा पुराना वाला कॉटेज को लगाता हूँ, प्रिंट निकाल के आपको दिखाता हूँ किस तरीके से है। तो ये मैंने पुराना वाला कार्टेज लगाया। अब मैं प्रिंटर को बंद किया, उसके बाद जो है ये अच्छे तरीके से बंद हो गया। फिर से मैंने ऑन कर दिया। अब मैंने उसी पेज पे पीछे की तरफ मैं प्रिंट करूँगा। तो यहाँ पे फिर से मैं डेमो पेज निकालूंगा, डेमो इन्फो में, उसके बाद डेमो प्रिंट मैंने कर दिया। अब ये देख सकते हैं प्रिंट लेना चालू हो गया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पीछे की तरफ जो मेरा पुराना वाला कॉटेज था जिसमें मैंने लोकल इंक किया, आप देख सकते हैं कितना गंदा दिख रहा है। और ये ओरिजिनल कॉटेज का है। तो यहाँ पे कितना डार्क है, हर एक डिटेल है। और जो पुराना वाला है यहाँ पे जो है डिटेल नहीं है, फीका फीका प्रिंट आया। अब ये देख सकते हैं कितना अंतर है, ये इसमें देखिए उसमें देखिए।
तो फ्रेंड जो है आप अपने माई कंप्यूटर को ओपन करेंगे और अपना डीवीडी को लगाएंगे, यहाँ पे अपनी सीडी को लगाएंगे जो Pantum Printer के साथ मिलता है। उसके बाद ऑटो रन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑटो रन है, यहाँ पे क्लिक करके इंस्टॉल करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपके सामने एक पॉपअप आता है और उसे ओके कर देते हैं, एग्री करना है। उसके बाद अभी यहाँ पे दिखा रहा है इसमें कोई केबल नहीं लगा हुआ है। यहाँ पे केबल लगाने के लिए ऑप्शन मांग रहा है, तो मैं यहाँ पे केबल को अटैच करता हूँ तो उसके बाद इंस्टॉल करता हूँ। नहीं तो आप वाईफाई के ज़रिए कर सकते हैं या लैन के ज़रिए भी कर सकते हैं। राउटर भी होता है, आप राउटर के थ्रू भी आप अपने Pantum Printer को अटैच करा सकते हैं, यहाँ पे बताया जा रहा है आपको। लेकिन मैं यहाँ पे Pantum Printer के केबल को अटैच करता हूँ, इन कर दिया। आप देख सकते हैं यहाँ पे पॉपअप आया, अभी देखते हैं यहाँ पे यस हो गया, वन क्लिक Installation आ गया। तो आपको यहाँ पे बस एक बार क्लिक करना है और इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ, हो गया ये क्लिक। तो आप ये देख सकते हैं इंस्टॉल हो रहा है। थोड़ा सा यहाँ पे आपको टाइम देना होगा क्योंकि जो है ये सेटअप इंस्टॉल हो रहा है, थोड़ा सा टाइम लगेगा यहाँ पे। ये इंस्टॉल हो गया, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे डन का ऑप्शन आ गया है। अब यहाँ पे डन पे क्लिक करेंगे, ये डन हो गया है। मैं आपको प्रिंट करके दिखाता हूँ डेमो कैसे आप यहाँ पे प्रिंट कर सकते हैं। तो ये मैंने अपने फोटोशॉप को ओपन किया। अब कोई मैं यहाँ पे न्यू पेज ले लेता हूँ, क्रिएट कर लेता हूँ। कंट्रोल एन करके आप नया पेज ले सकते हैं। आप यहाँ पे कंट्रोल पी से भी प्रिंट कर सकते हैं। यहाँ पे स्क्रॉल फिट कर दिए। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं एम पैंसठ जीरो टू, एम पैंसठ सौ आ गया। आप ये देख सकते हैं एम पैंसठ सौ आ गया प्रिंटर। उसके बाद ओके कर दीजिए, प्रिंट लेना स्टार्ट हो जाएगा। तो ऐसे आप प्रिंट कर सकते हैं। तो आप ऐसे सेटअप भी कर सकते हैं अपने प्रिंटर को। बस बहुत इजी है इंस्टॉल करना। आप अपने सिस्टम में जो डीवीडी मिलता है या जो सीडी मिलता है उसको लगा के आप सेटअप को इंस्टॉल करें। जो आपके साथ जो डीवीडी या सीडी मिलता है उसको लगाने के बाद इंस्टॉल कर लें सेटअप को, आपका फुल्ली सेटअप इंस्टॉल हो जाएगा। और ऐसे करके आप जो है प्रिंट कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप विंडोज में जाएंगे, यहाँ पे दिखा रहा है फैंटम स्कैन एप्लीकेशन है, यहाँ पे सारे चीज़ आपको दिखाया गया है। तो यहाँ से आप मैनेज कर सकते हैं, लेकिन नहीं करना है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डेस्कटॉप पे एक आइकन आ रहा होगा ऊपर की तरफ, आप ये देखिए, ये ऊपर की तरफ देखिए फैंटम का एक जो है एप्लीकेशन स्कैनर आ रहा है। तो यहाँ से आप जो है अपने Pantum Printer के स्कैनर को आप ऐसे यूज कर सकते हैं। आप कोई भी स्कैनर में जिसे आप स्कैन करना चाहते हैं तो वहाँ पे रख सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं अलग-अलग यहाँ पे टूल्स दिए हैं जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। क्रॉप का भी दिया है, आप अपने कस्टम क्रॉप को भी यूज कर सकते हैं और स्कैन भी कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स स्कोर भी देख सकते हैं, कलर मेड भी देख सकते हैं यहाँ पे, और रिजॉल्यूशन भी देख सकते हैं। यहाँ पे डी पी I तीन सौ भी सिलेक्ट है, आप स्कैन भी कर सकते हैं। अभी यहाँ पे मैंने एक ईयरफोन का बॉक्स को रख दिया इबॉन का, तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पे ये आ गया। तो यहाँ से आप जो है इसे सर्कल को सिलेक्ट कर सकते हैं जितने चीज़ को आप स्कैन करना चाहते हैं। यहाँ पे डी पी I देख सकते हैं बारह से डी पी I तक है। अभी मैं फ़िलहाल यहाँ पे पचहत्तर डी पी I को रख देता हूँ, स्कैन कर देता हूँ। जैसे आप स्कैन करेंगे वो आपको सेव हो जाएगा। यहाँ पे आप अलग-अलग कलर टोन भी ले सकते हैं और यहाँ पे ब्लैक एंड वाइट भी है। तो और नीचे यहाँ पे पेपर मॉडल है, ए फोर है, ए फाइव है, बी फाइव है। तो यहाँ पे फुल प्लेन है, तो लेटर भी है, आप जैसा कि लेना चाहते हैं अलग-अलग कस्टम है। ए फोर में पूरा ले लिया, तो ऐसे ऐसे ये कस्टम में काम करता है। तो यहाँ पे फुल में लेंगे तो फुल पूरा ले लेगा, उसके बाद लेटर में लेंगे तो लेटर में थोड़ा सा क्रॉप हो जाएगा। तो ऐसे आप कस्टम का लेना चाहते हैं तो कस्टम सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं फ़िलहाल अभी कस्टम को सिलेक्ट करता हूँ। तो यह मुझे बस थोड़ा सा लेना है। तो यहाँ पे अभी देख सकते हैं ये ऑटोमेटिक अपने आप से कस्टम कर सकते हैं। जितना बड़ा लेंगे यहाँ पे डाटा साइज यहाँ पे घटे बढ़ेगा। आप देख सकते हैं फुल में वन एम बी डेढ़ एम बी का हो गया है। तो ऐसे आप कर सकते हैं। अगर आप डी पी I को बढ़ाएंगे तो तुरंत यहाँ पे आप देख सकते हैं चार सौ नौ एम बी का हो गया है, चार पॉइंट छाछठ एम बी का, चार सौ नौ पॉइंट छाछठ एम बी। आप यहाँ छः सौ डी पी I में देख सकते हैं एक सौ दो पॉइंट चार इकतालीस एम बी का हो गया है। तो ऐसे डी पी I जितना हाई होगा उतना ज़्यादा फाइल साइज बढ़ेगी। अब पचहत्तर डी पी I में one point six M B का। अब मैं यहाँ पे इसको स्कैन कर देता हूँ। तो ये देखते हैं स्कैन होने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ, ये एट्टी परसेंट हंड्रेड परसेंट हो गया। तो यहाँ पे फाइल सेव हो गया है जो आपने स्कैन किया है। आप देख सकते हैं मैंने इतना ही सिलेक्ट किया था तो इतना ही ये स्कैन हुआ है। अगर आप फुल या क्रॉप स्कैन करेंगे, अभी मैंने फुल स्कैन किया था, आप ये देख सकते हैं। अब मैं क्रॉप स्कैन करता हूँ, थोड़ा सा जितना मुझे ज़रूरत है उतना मैं यहाँ पे स्कैन करता हूँ। अब यहाँ पे मैंने बस जितना मुझे ज़रूरत है उतना ही मैंने स्कैन किया। अब ये भी हंड्रेड परसेंट हो गया। अब आप ये देख सकते हैं मैंने जितना ज़रूरत था मुझे उतना ही मैंने स्कैन किया। तो यहाँ पे ये क्रॉप टाइप का आया है, तो ये फुल है, मैंने फुल स्कैन किया था। तो ऐसे करके आप स्कैनर की मदद ले सकते हैं, अपने काम में यूज कर सकते हैं स्कैनर को। तो ये था कुछ फुल सेटअप, मैंने आपको बताया कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं।
अगर आप भी Pantum Printer को इस्तेमाल करते हैं तो कोशिश करिए आप अपने Pantum Printer को अगर रिफ़िल करते हैं तो ओरिजिनल पाउडर से ही रिफ़िल करें। अगर आप एक लोकल पाउडर से रिफ़िल करते हैं तो आपको प्रिंट बिल्कुल भी सही नहीं मिलेगा, क्योंकि मैंने अपने दो बार कार्टेज को दो से या तीन बार मैंने रिफ़िल किया, उसमें भी प्रॉब्लम्स आ रही थी, प्रिंट जो है काफ़ी ज़्यादा हल्का आ रहा था। अगर आप ओरिजिनल पाउडर को परचेज करते हैं तो आपको करीब बारह सौ रुपये के आसपास में मिल जाएगा। मैंने उसका प्राइस पता किया था, अभी मैंने मंगाया नहीं है, अगली बार मैं उसे परचेज करूंगा, तब उस पर मैं आपके लिए वीडियोस बनाऊंगा। तो आपने देखा प्रिंट क्वालिटी कैसा था।
और इस Pantum Printer को इस्तेमाल करने के लिए आपको सबसे पहले पता करना होगा कि, कि आपके आसपास कहीं जो है इसके पार्ट्स अवेलेबल हों तभी ही आप Pantum Printer को परचेज करें और यूज करें, नहीं तो आपको प्रॉब्लम्स हो सकती है इसके पार्ट्स को लेकर, रिफिल को लेकर आप दिक्कत में रहेंगे। अगर वीडियोस आप सभी को यूजफुल लगा हो तो वीडियोस को जरूर लाइक कर देना और चैनल को Subscribe भी कर देना, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना। अगर आपके मन में कोई डाउट्स हो या कोई भी क्वेश्चन हो आप कमेंट्स में करके पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई आप सभी को तुरंत दे देता हूँ। तो ऐसे इंटरेस्टिंग मैं आप सभी के लिए वीडियोस बनाता रहता हूँ। तब तक के लिए जो है महादेव, जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Bye bye.